ओम गुर्वीन आज आप सब को एक छोटा सा उपाय बताने जा रहा हूं जो कि हर एक दिपत के लिए चाहे हो नजर हो टोना अटमानी उपरी बाधाएं हो या ग्रह का शंकट हो प्रकृतिक दैविक दैविक भावतिक जो भी हो सब दूर हो जाएगा सिप छोटा सा उपाय क् करना है काली मिर्च क्योंकि यह शुक्रवार का दिन है तो कारली मर्च बहुत ही लापका होता है क्या करें शुबशनान करते हो वक्त करने के बाद आप जो पूजा घर में आए तो नव काली मिर्च लेके पूजा स्थान पर अरपित करते हैं आप रखके फिर वही क्या करे शाम को दाइने हाथ में लेके अपने चारों तरफ वार लें वार के सभी दिसाओं में फैक दें अपने मनुकामनाओं को बता के पैंक दें आपके मनुकामनाओं को हो जाएंगी और इससे क्या होगा कि आपके जो भी बाधाई होंगी भी पत्त होगा वो मनुकामनाओं आप बोलके या करजे से होगा या जिस भी परकार की होगा सब दूर हो जाने लगे क्योंकि काली मेर्चे सेहत के लिए लावदायक होता है स्वास्त के लिए लावदायक होता है लेकिन इसका फूजन में कितना लाव होता है इस जब आप करेंगे तब आपको पता चल जाएगा